Hello dear students, welcome to my YouTube channel new foundation classes. जैसे कि हमें पता है कि आज आप लोगों के एग्ज़ाम आने वाले हैं और आप लोग भरपूर तैयारियों में लगे हैं। ईश्वर करे आप सभी को जो है अच्छे से सफलता मिले। You all will be success in your exam and get full marks. तुम्हें जो है फुल मार्क्स के लिए तैयारी करनी है, 40 के लिए 40 आउट ऑफ 40 ईजिली आ सकते हैं, ठीक है। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप ईजिली गेन कर सकते हैं 40 आउट ऑफ 40। कुछ, कुछ कुछ टिप्स भी देना चाहता हूँ। देखिए एम सी क्यूज टाइप क्वेश्चंस जो हैं बहुत इजी भी हैं और बहुत मुश्किल भी हैं। मुश्किल ये है कि आप इस, इसमें चांसेस जो है बहुत ज़्यादा होते हैं गलत होने के, रॉन्ग होने के क्वेश्चंस को, ठीक है। और इजी इसलिए कि अगर आपको कंसेप्ट अच्छे से समझ आया, आपने डीपली पढ़ा हुआ है, उसका एप्लीकेशन जानते हो तो आप इजीली उसको कर पाओगे, ठीक है। रही बात सही ऑप्शन पिक करने की, तो आप सारे ऑप्शंस को देखिए। सबसे पहले तो आप जब भी क्वेश्चन करना, ठीक है, तो आप एक क्वेश्चन जब ऑप्शन पढ़ना तो ये नहीं कि जल्दबाजी, ठीक है, हरी, नो not in हरी, हमेशा बिल्कुल आराम से करेंगे, ठीक है। कैसे एक एक, मतलब इतना आराम से भी नहीं कि टेस्ट पेपर आपको छूट जाए, बट ऐसे करना कि, अ, सारे ऑप्शंस आपको पढ़ने का टाइम हो। क्या होता है कई बार हम लोग जल्दबाजी में एक टिक कर देते हैं, जैसे ए पढ़ा, option A, option A tick कर दिया, जबकि, अ, आपके और भी ऑप्शन पढ़िए, जो मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन करेक्ट होगा वही सही माना जाएगा, ठीक है, उसी को आप टिक करें। कई बार ऐसा पहला सही लग रहा है, पहले पर टिक कर दिया, अरे यार बाद वाला तो बाद वाला सही था ज़्यादा, ठीक है। तो क्या होगा, आपको एकदम करेक्ट ऑप्शन आपको पिक करना है, ठीक है। और पहला एक्सपीरियंस है सभी बच्चों का, अ, मतलब सभी के लिए पहला एक्सपीरियंस है, ठीक है, क्योंकि अभी इसी बार, अ, नया पैटर्न आया हुआ है, ठीक है। तो आप पूरे मन से पढ़ाई करें, तैयारी करें, ऑल द वेरी बेस्ट, ठीक है। आज हम लोग स्टार्ट करते हैं नया चैप्टर, अ, जिसका नाम है refraction of light, ठीक है। इसमें कुछ क्वेश्चंस का हम लोग, अ, देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस के आंसर निकालने का प्रयास करेंगे यहाँ पर। और I hope कि आपको ये चैप्टर समझ में आना चाहिए, क्योंकि, अ, फिजिक्स में जो आपके टॉपिक्स आ रहे हैं उसमें ये सारे, अ, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तीन ही टॉपिक आ रहे हैं तो आपके ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से है। सो लेट्स स्टार्ट। देखिए पहले तो सबसे पहला तो क्वेश्चन यही रेज होता है कि व्हाट इज रिफ्लेक्शन, ठीक है, रिफ्लेक्शन क्या है। अभी हम लोगों ने रिफ्लेक्शन पढ़ा था। रिफ्लेक्शन किस केस में था, जब देखिए रिफ्लेक्शन किस केस में था, जब ऑब्जेक्ट कैसी होगी, ऑपेक ऑब्जेक्ट होगी। हमने पढ़ाया था आपको कि जब ऑपेक ऑब्जेक्ट होगी, ऑब्जेक्ट जो है ऑपेक होगी तो क्या होगा, रिफ्लेक्शन होगा। भाई जैसे ये वॉल है और वॉल के अपने आप में ऑपेक, ऑपेक क्या होते हैं, जो अपने में से लाइट को पास ना होने दें, that is called opaque objects, ठीक है। ओपेक ऑब्जेक्ट्स वो होते हैं। अब ओपेक ऑब्जेक्ट है तब तो ठीक है भाई कि वो रिफ्लेक्शन करेगा, तब क्या परफॉर्म होगा, रिफ्लेक्शन परफॉर्म होगा। लेकिन रिफ्लेक्शन कब होगा, जब ऑब्जेक्ट रेदर देन ओपेक होगी। तो कौन सी होगी, या तो वो ट्रांसपेरेंट होगी, ट्रांसपेरेंट, या फिर क्या होने वाली है, ट्रांसल्यूसेंट होने वाली है, ठीक है। And both are, uh, the kind of objects which passes light from them. Transparent जो है कंप्लीटली लाइट को पास होने देता है, जबकि ट्रांसल्यूसेंट क्या करता है, पार्शियली पास होने देता है। But both, uh, the light can pass through them, ठीक है, बोथ ऑफ देम, दोनों में से ही लाइट इजीली पास हो सकती है। ये तो हो गया हमारा, अ, कहाँ पे रिफ्रैक्शन का, कहाँ रिफ्रैक्शन परफॉर्म करेगा। तो ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स जो होंगे उनमें परफॉर्म करेगा क्या, हमारा रिफ्रैक्शन, ठीक है। अब रिफ्रैक्शन के केस में हम लोग पढ़ेंगे रिफ्रैक्शन होता क्या है। देखिए, lot of time we observe that, जैसे मान लीजिए एक ये बीकर है, ठीक है, वेसल है जिसमें water है, और हमने क्या यहाँ पे कॉइन रखा, तो हमें ऐसा अपीयर होगा जब हम इसको कॉइन को देखेंगे तो हमको ऐसा लगेगा कि ये कॉइन कहाँ पर है, थोड़ा ऊपर की तरफ है, मतलब उठा हुआ है ज़मीन से थोड़ा सा, मतलब जो इसकी बॉटम है उससे थोड़ा सा उठा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन आएगा वाई ऐसा क्यों भैया, जब डीप है तो डीप होना चाहिए, ठीक है। या फिर हमने, अ, एक और चीज़, एक और एक्सपेरिमेंट में बचपन में करता था, बाद में उस, मुझे उसका आंसर पता लगा कि जैसे ये पेन है, अब पेन जो है वो मैंने पानी में डाला तो it appears to be bend, थोड़ा सा ये बेंड ऐसा फील होगा हमको, ये ऐसा। Why again a question raise, ठीक है। जैसे स्टार्स, कुछ और, अ, जो, अ, इसके जो ऑब्जर्वेशन है वो ये हैं कि स्टार्स हैं ट्विंकलिंग, स्टार्स जो हैं चमकते हैं, ये क्यों होता है, ये भी, इसका भी हम लोग इसमें आंसर जानेंगे। तो रिफ्रैक्शन क्या है कि ये कुछ ऐसे उसके ऑब्जर्वेशन है जिसमें रिफ्रैक्शन परफॉर्म हो रहा होता है, ठीक है, रिफ्रैक्शन परफॉर्म हो रहा होता है। अब क्वेश्चन रेज होता है कि भाई क्यों ऐसा क्यों होता है, तो आइए इसके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करते हैं, ठीक है। कुछ चीज़ें समझनी पड़ेंगी। जैसे मान लीजिए कि एक ग्लास स्लैब है, ये ग्लास स्लैब है, ग्लास स्लैब, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि लाइट एंटर कर रही है एयर से और ग्लास में, तो हम ऑब्जर्व करेंगे कि लाइट जो है थोड़ी सी बेंड हो जा रही है अपने पा-, पाथ से, जो अपना जो पाथ है उससे लिटिल बिट बेंडिंग क्या हो रही है, थोड़ी सी बेंड हो रही लाइट, ओके। तो ये हमने जब ऑब्जर्व किया तो हमने पाया कि लाइट जो है अपने पाथ से बेंड हो रही है, कब, जब वो एयर से, अ, ग्लास स्लैब में जा रही है, ठीक है। अब हम इसका वाइस वर्सा कर लें, अब ये ग्लास स्लैब है, मान लीजिए लाइट यहाँ से एंटर करी और यहाँ पे आई, यहाँ से बाहर की तरफ जा रही है, तब भी हमने देखा कि ये थोड़ा सा बेंड हो जाती है अपने पाथ से, अपने पाथ से थोड़ा सा बेंड हो जा रही है, slightly bending from their path. तो अब यहाँ पे जो, जो इसको इस सिनेरियो को देखकर ये पता चलता है कि रिफ्लेक्शन क्या है। देखिए रिफ्लेक्शन क्या था, रिफ्लेक्शन था बाउंसिंग बैक, बाउंसिंग बैक। यहाँ बाउंसिंग तो नहीं होगी, क्यों नहीं होगी? क्योंकि बाउंसिंग बैक जो है वो किस में पॉसिबल है, वो ओपैक ऑब्जेक्ट्स में पॉसिबल है, ठीक है, टकरा कर वापस आना। बट यहाँ ओपैक तो नहीं है, यहाँ पे कौन सा ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर है ट्रांसल्यूसेंट या ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर क्या होगा कि लाइट जो है अपने पाथ से थोड़ा सा स्लाइटली, अ, डिस्प्लेस हो जाएगी या बेंड हो जाएगी। तो the bending of light, the bending of light from their original path, path when entering from one medium to another medium is called as reflection, refraction. ठीक है, तो आपसे पूछा जाए व्हाट इज रिफ्रैक्शन, तो आप कहेंगे क्लियरली, आप बिल्कुल सिंपली डिफाइन करेंगे कि जब लाइट एक, अ, मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर होती है और ये अपने पाथ से स्लाइटली जब बेंड हो जाती है तो इसको कहेंगे रिफ्रैक्शन। ठीक है, यानी what is refraction? Refraction is the, uh, bending of light from their path या de-, uh, deviate, deviation of light from their path when it is entering from one medium to another is called as refraction. ठीक है, तो रिफ्रैक्शन क्या होगा कि बेंडिंग ऑफ लाइट, बेंडिंग कह सकते हैं या फिर डेविएशन कह सकते हैं, deviation of light from their original path when entering from one medium to another. चाहे वो, अ, एयर से किसी मीडियम में जाए यानी और किसी मीडियम से एयर में जाए, अगर वो दो मीडियम को पास कर रही है और अपनी पाथ से स्लाइटली बेंड हो रही है तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा रिफ्रैक्शन। ओके, अच्छा रिफ्रैक्शन। अब समस्या ये तो पता चल गया रिफ्रैक्शन क्या है कि बेंडिंग ऑफ लाइट रिफ्रैक्शन होता है, तो पहला क्वेश्चन तो आपका ये सॉल्व हो गया। ओके, ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन ये रेज होगा कि कॉज, कॉज क्या है, ठीक है, कॉज क्या है ये समझते हैं। चलिए कुछ बातें और समझा देते हैं। जैसे हमारा उसमें नॉर्मल था, ठीक है, नॉर्मल उसमें था हमारा रिफ्लेक्शन में, रिफ्लेक्-, रिफ्लेक्शन में नॉर्मल क्या था, perpendicular to the surface. An imaginary line perpendicular to the surface is called as normal. तो इसमें भी हमारी जो सरफेस होगी, जो ये सरफेस है जहाँ से लाइट बेंड हो, हो रही है, उस पर भी एक परपेंडिकुलर, अ, एक पन-, परपेंडिकुलर जो है इमेजिनरी लाइन होगी जो क्या कहलाएगी, नॉर्मल कहलाएगी। तो ये हो गई नॉर्मल, ठीक है, और ये हो गई सरफेस, या प्लेन, इसको प्लेन भी कह सकते हैं। ओके, तो ये आपका, अ, रिफ्रैक्शन की बात हुई, सिर्फ रिफ्रैक्शन। अभी हमने इसके बारे में कुछ भी नहीं समझा, सिर्फ इतना जाना कि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर होगी तो वो क्या करेगी, अपने पाथ से डेविएट होगी। इस डेविएशन को ही क्या कहेंगे, रिफ्रैक्शन कहेंगे। ओके, चलिए let's move to the, uh, next part. Next part ये है कि कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। भैया रिफ्रैक्शन तो हो रहा है लेकिन इसका कारण क्या है, what is the cause of refraction. ठीक है, तो उससे पहले आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी और, ठीक है, एक ल-, कुछ नियम है लाइट के रिफ्रैक्शन के। जैसे ये नॉर्मल हो गया, ठीक है, तो जब लाइट एंटर करेगी अपने एक मीडियम से दूसरे, जैसे कि ग्लास स्लैब, ठीक है, ग्लास स्लैब इसको मान लेते हैं, ग्लास स्लैब, और मान के लेते हैं, ठीक है, ग्लास स्लैब है, ये एयर हो गया। अब जब लाइट एंटर कर रही है एयर टू ग्लास स्लैब, ठीक है, तो ये स्लाइटली बेंड हो जा रही है किधर की तरफ, परपेंडिकुलर टू द सरफेस जो नॉर्मल है उसकी तरफ स्लाइटली बेंड हो रही है, ठीक है, ये इंसिडेंट रे हो गई और ये रिफ्रैक्टिव रे हो गई, रिफ्रैक्टिव रे, ठीक है, इसको आपसे आर ही बताएंगे। तो ये हमारा, अ, लाइट जो है वो स्लाइटली बेंड हो रही किधर, अंदर की तरफ। अब हम दूसरा एक बनाते हैं जिसमें ग्लास स्लैब से एयर में जा रही है लाइट, तो क्या हो रही, away, away from the, away from the, uh, normal, away from the normal. तो इसमें एक बात मैं पहले बता दे रहा हूँ, जो बाद में बतानी चाहिए थी वो मैं पहले बता रहा हूँ कि when light enter from rarer medium, अभी रेयरर क्या होता है ये समझाऊंगा, optically, optically rarer medium to denser medium, क्योंकि आपका ये पढ़ा हुआ चैप्टर होगा, कोई फ्रेश चैप्टर तो है नहीं, आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, ऑब्वियसली पढ़ा होगा, एग्जाम है, रिवीजन चल रहा है, तो आप कहेंगे कि optically rarer medium to denser medium light enters that it deviate towards the normal. क्या, जब भी रेयरर से डेंसर मीडियम में जाएगी, ऑप्टिकली रेयरर से डेंसर में जाएगी, तो क्या होगा, towards the normal, towards the normal, किधर जाएगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल, याद कर लें, टुवर्ड्स द नॉर्मल। और जब भी डेंसर से रेयरर की तरफ जाएगी, light enters from denser to rarer, then it deviate away from the normal, away from the normal, दूर जाएगी किधर, अ, जब भी रेयरर से, देखिए डेंसर से यहाँ कहाँ जा रही है, रेयरर में जा रही है, और यहाँ पर रेयरर से, रेयरर मीडियम से डेंसर में जा रही थी, ठीक है। तो ये समझिएगा, जब रेयरर से डेंसर में एंटर कर रही है तो टुवर्ड्स द नॉर्मल, और जब डेंसर से रेयरर में जाएगी तो अवे द नॉर्मल, ठीक है, नॉर्मल से दूर जाएगी। अब यहाँ पे मैं रीज़न बताऊंगा कि कॉज क्या है, क्या रीज़न होता है इसका।
देखिए एक चीज़ मैं प्रैक्टिकल आपसे पूछूंगा, जैसे मान लीजिए you are going, uh, with your car, uh, on a path, ठीक है, आप एक पाथ पे चल रहे हो, कंटिन्यूसली जा रहे हो, ठीक है। सडनली आप देखते हो कि, अ, रोड जो है वो कैसी आ जाती है, मडी रोड आ जाती है, दलदल वाली रोड, ठीक है। तो आप क्या करोगे, जैसे ही कार को, मान लीजिए, जैसे मैं समझाने की प्रयास करता हूँ, जैसे ये रोड है और ये है मडी रोड, ये कैसी है, मडी, मड है यहाँ पर। अब कार यहाँ से ऐसे एंटर जा रही थी, ठीक है, ऐसे आराम से आ रही थी ये कार हमारी, ठीक है, ये पहिए लगे हुए इस पर, मतलब एक छुपा हुआ है, मैं सामने ही बना देता हूँ पहिया, ठीक है, जिससे आपको समझने में आसानी रहे, ठीक है। अब क्या होगा कि जब ये कार इधर आई और यहाँ पे एंटर करी, देखिए एक स्लाइटली मेकिंग एन एंगल, जब तक एंगल नहीं होगा तब तक रिफ्रैक्शन नहीं होगा, ये भी आपको आगे पता चलेगा, ठीक है। तो एक एंगल बनाती हुई ये कार आगे आ रही थी और देखिए जब वो आएगी और यहाँ पे मडी रोड पे आएगी तो क्या होगा, सबसे पहले इसका ये जो फ्रंट का व्हील है, फ्रंट व्हील, ये एंटर करेगा कहाँ पर, मड में। जैसे ही ये मड में एंटर करेगा तो इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, इसकी स्पीड डाउन हो जाएगी, इसकी स्पीड कम हो जाएगी। तो जब इसकी स्पीड कम होगी, जबकि स्पीड, इसकी स्पीड उतनी ही होगी क्योंकि ये अभी भी कहाँ पे है, लैंड पे है, तो क्या होगा, ये अंदर की तरफ मूव कर जाएगी कार। कार क्या होगी, थोड़ी सी अंदर की तरफ मूव कर जाएगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि ये अपने पाथ से थोड़ा सा डेविएट हो गई है। ऑब्वियसली डेविएट होगी ही जब आप कहीं मान लीजिए कार जा रही है आपकी और एकदम से दलदल आ जाए या फिर कह सकते हैं कि वहाँ पर कीचड़ आ जाए, तो क्या होगा, थोड़ा सा डेविएशन हो जाता है ना कार में, है ना, डिसबैलेंसिंग होती है। तो वैसे यहाँ पे है कि कार जो है यहाँ से चली थी और ये देखिए पहले यहाँ पर तो ठीक दोनों पहिए साथ साथ चले थे, बट यहाँ पे पहले जो व्हील होगा, जो इधर की तरफ व्हील होगा, मतलब राइट हैंड साइड में पहले एंटर करेगा मड में, तो जैसे ही एंटर करेगा इसकी स्पीड तो अपनी वैसी ही रहेगी, लेकिन इसकी स्पीड डाउन होगी because it is in mud. जैसे ही कम होगी तो क्या होगा, ये व्हील अपनी प्रेशर, अपने फोर्स से, क्योंकि इसकी स्पीड ज़्यादा है, ये करे कार को थोड़ा बेंड कर देगा। Similarly in case of light, light के केस में भी वही चीज़ होगी। जो स्पेक्ट्रम होगा, लाइट का एक स्पेक्ट्रम होता है ना, वो स्पेक्ट्रम जैसे आ रहा है और जैसे ही वो मान लीजिए स्पेक्ट्रम है और जैसे ही वो एंटर करेगा कहाँ, एक लाइट में, जैसे मान लीजिए ये ऐसे आ रहा है और जैसे ही ये मीडियम चेंज होगा, ये क्या होगा, ये रेयरर मीडियम, मान लीजिए रेयरर है और डेंसर में एंटर कर रहा है, तो क्या होगा, ये थोड़ा सा अंदर की तरफ बेंड हो जाएगा, ठीक है। और ये स्पेक्ट्रम अंदर की तरफ बेंड होने से क्या होगा, पूरी की पूरी ऐसा लगेगा कि लाइट अपनी अंदर की तरफ बेंड हो चुकी है, ठीक है। ये रेयरर टू डेंसर मीडियम के केस में है। अब आप समझ चुके होंगे, जैसे रेयरर क्या मतलब हवा में जा रही थी और उसका पहिया जो आसानी से साफ सुथरी सड़क पे चल रहा था। अभी क्या हुआ, डेंसर मीडियम में आ गया, डेंस, डेंस होता है ना मड, वहाँ पर आ गई तो क्या हुआ, स्लाइटली बेंड इनसाइड, तो ऐसे ही इसमें होगा। अब क्या हुआ, ये लाइट जा रही थी वापस, तो अब यहाँ पे क्या होगा, फिर अगेन वो लाइट जो है बाहर की तरफ जब जाएगी तो फिर क्या हुआ, स्पेक्ट्रम में बाहर ये वाला पहले जाएगा और ये स्पीड को बढ़ा देगा, जिससे लाइट क्या होगी, बाहर की तरफ बेंड हो जाएगी। तो ये सारा खेल किसका है, स्पीड का है। किसका है? स्पीड का है। तो सेकंड क्वेश्चन क्या है? कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। तो कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन क्या है कि because light, the speed of light become slower in the denser medium in comparison to rarer medium, that is why the light deviate from their path. Understand? जैसे अगर हम बात करें कि, अ, ग्लास में लाइट, जैसे नॉर्मली एयर में लाइट का स्पीड क्या है, three into ten to the power approximate three into ten to the power nine metre per second. जबकि अगर हम उसमें बात करेंगे, अ, ग्लास में, ग्लास में तो ये होती है two into ten to the power eight metre per second, because air जो है वो रेयरर है इन कंपेरिजन टू, रेयरर है इन कंपेरिजन टू ग्लास, ठीक है। जबकि ग्लास क्या है, डेंसर है, तो ऑप्टिकली डेंसर बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, ऑप्टिकली डेंसर मीडियम, और इसको बोलेंगे optically rarer medium, optically rarer medium, ठीक है। इत-, इतनी बात समझ में आई। क्या हुआ कि किस तरह से लाइट, अ, डेविएट होती, क्यों डेविएट होती है, फिर से मैं बताता हूँ कि when light enters from there, uh, from rarer to denser medium the speed become slow, speed slow हो जाती है, that is why spectrum of light from, deviate from their path. तेज चल रही है एकदम स्लो होता है तो क्या होता है, थोड़ा सा डिफ्लेक्ट हो जाता है और किधर ड-, टर्न हो जाता है, टुवर्ड्स the normal. और जैसे ही लाइट एंटर करती है rarer to denser medium, rarer to sorry denser to rarer medium, तो अगेन वो डेविएट हो जाती है अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो सारा खेल किसका है, स्पीड का है, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई कि कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन क्या है। कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन ये है कि जो लाइट है वो अपनी स्पीड की वजह से स्पीड कम हो जाती है जब रेयरर टू डेंसर जाती है, और वो टुवर्ड्स द नॉर्मल, और जैसे ही वो डेंसर टू रेयरर जाएगी तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल होगी बिकॉज ऑफ स्पीड, ठीक है। अब चलिए आगे बात करेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक की, क्योंकि रिवीजन चल रहा है हम लोगों का, तो सारा का सारा हमें कवर भी कराना है, चार पाँच दिन और रह गए हमारे पास, ठीक है। दूसरा कह रहे हैं कि ऑप्टिकली रेयरर और डेंसर मीडियम क्या है, तो फिर से समझा देते हैं हम, समझा दिया था फिलहाल फिर से समझा देते हैं कि देखिए अगर कोई लाइट एंटर कर रही है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में और लाइट जो है वो बेंड हो रही टुवर्ड्स द नॉर्मल, किधर, टुवर्ड्स द नॉर्मल, तो हम ये कहेंगे कि द मीडियम टू, इसको मीडियम टू मान लेते हैं, medium two and medium first, तो, अ, the medium two, medium two is denser with respect to, respect to medium one, यानी जो मीडियम टू है वो मीडियम वन के मुकाबले डेंसर है, ऑप्टिकली डेंसर है, ठीक है। तो इसको बोलेंगे ऑप्टिकली डेंसर।
या यूँ कहें कि अगर स्पीड ऑफ लाइट डिक्रीज होती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम जाने में, तो हम ये कहेंगे कि that, uh, that medium is denser than the first medium. जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है और उसकी स्पीड कम हो जा रही है, उसकी स्पीड कम हो जा रही है और बेंड हो रही है किधर, टुवर्ड्स द नॉर्मल, तो हम कहेंगे कि वो डेंसर मीडियम है with respect to first medium. और अगर लाइट डेंसर मीडियम मतलब वन मीडियम से सेकेंड मीडियम में जा रही है और अवे फ्रॉम द नॉर्मल है, away from the normal bend हो रही है, away from the normal bend हो रही है और स्पीड इंक्रीज हो रही है, तो इसका मतलब क्या है कि जो सेकेंड मीडियम है वो रेयरर है विद रिस्पेक्ट टू फर्स्ट, यानी second medium rarer with respect to first. जैसे मान लीजिए ये ग्लास स्लैब है और यहाँ से लाइट इधर आई और इधर पार चली गई, यानी कि बेंड हो गई क्या, away to the normal, away to the normal जा रही है। इट मीन्स ये मीडियम जो है वो क्या हो गया, rarer medium with respect to first, rarer medium with respect to first, rarer medium with respect to first, ठीक है, यानी फर्स्ट जो है वो डेंसर है और सेकेंड मीडियम क्या है, रेयरर है, ठीक है। तो अब ये बात हम लोगों को, light enters from rarer to denser medium, light enters from rarer to denser medium, तो ये मैं समझा चुका हूँ कि जब लाइट रेयरर से, ये रेयरर है, रेयरर से डेंसर में जाएगी तो क्या होगा, टुवर्ड्स द नॉर्मल मूव होगी, ठीक है, lights bend towards the normal, जबकि डेंसर टू रेयरर जब जाएगी तो away from the normal move होगी। ओके, तो लाइट एंटर्स रेयरर। अब दूसरा एक क्वेश्चन और रेज हो रहा है कि when light enters rarer to denser and again then rarer, तो क्या होगा, ठीक है, तो उसको समझते हैं, उसको भी समझ लेते हैं। देखिए मान लीजिए लाइट, ये रेयरर मीडियम है, ये डेंसर मीडियम हो गया, ये अगेन रेयरर हो गया। अब लाइट एंटर कर रही है रेयरर टू डेंसर, तो डेंसर एंटर करेगी तो क्या होगा, मूव होगी टुवर्ड्स द नॉर्मल, ठीक है, आप देख सकते हो टुवर्ड्स द नॉर्मल मूव हो रही है अंदर की तरफ। अब यहाँ पे आई और क्या होगी, अब फिर डेंसर टू रेयरर जा रही है तो क्या, away from the normal, okay, away from the normal. तो इस केस में देखिएगा क्योंकि ये दोनों पैरेलल हैं, दोनों नॉर्मल पैरेलल है, तो दीज एंगल्स आर इक्वल, ठीक है, by the, uh, alternate interior angles, आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, और these angles are also equal, these angles are also equal, ठीक है। तो ये केस हो गया हमारा कैसा, जब डेंसर से रेयरर, सॉरी रेयरर से डेंसर और अगेन डेंसर से रेयरर जब लाइट एंटर कर रही है तब, तब के केस में आपको याद रखना पड़ेगा कि this angle is equal to this and, um, rarer के जो दोनों एंगल है वो भी आपस में इक्वल होने वाले हैं, ठीक है। अब कह रहे हैं light enters perpendicular to the medium, ये हम लोग समझेंगे, light enters perpendicular to the medium तो क्या होगा, देखिएगा।
सिंपल है, कुछ नहीं। ये ग्लास स्लैब है, ये नॉर्मल है, जब लाइट एंटर करेगी क्या, बिल्कुल स्ट्रेट, ठीक है, जब लाइट स्ट्रेट एंटर करेगी तो नो मूवमेंट, कोई भी डिफ्लेक्शन, कोई भी डिफ्लेक्शन या लाइट अपने पाथ से बिल्कुल भी डेविएट नहीं होगी, ठीक है, बिल्कुल स्ट्रेट जाएगी, नो डेविएशन। जैसे कार है, अगर आप दोनों पहिए ईजिली आराम से एंटर करेंगे इसमें मड में, जैसे ये है और यहाँ पे कार है, तो ये कार आसानी से दोनों पहिए जब साथ साथ एंटर हो रहे हैं तो no deviation occurs in the path. वैसे यहाँ पे है कि लाइट क्या होगी, स्ट्रेट चली जाएगी, no deviation occur when doesn't matter कि मीडियम क्या है, रेयरर है, डेंसर है, डेंसर डेंसर है, रेयरर रेयरर है, या रेयरर डेंसर रेयरर है, कोई फर्क नहीं पड़ता, लाइट हमेशा स्ट्रेट चली जाएगी if it enters the perpendicular to the medium, perpendicular to the medium but parallel to the normal. Purple जिसे कहेंगे, इस केस को क्या कहेंगे, perpendicular to the medium, medium and parallel to the normal. तो वो कोई भी इसमें चेंज नहीं होने वाला, ठीक है, इसके पाथ में कोई चेंज नहीं होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इफेक्ट्स ऑफ, मतलब नेक्स्ट पॉइंट है इफेक्ट्स ऑफ रिफ्रैक्शन क्या है, इफेक्ट, इफेक्ट्स ऑफ रिफ्रैक्शन क्या है, इसको समझेंगे हम लोग। देखिए effects of refraction, effects of refraction क्या है समझिए। देखिए एक तो इफेक्ट हमारे पास क्या है, एक इफेक्ट हम पहला लिखते हैं यहाँ पर कि, अ, object apparently look above than the actual. पहला तो ये है इसका ऑब्जर्वेशन कि जो कोई चीज़ में अगर कोई ऑब्जेक्ट रखी हुई है तो वो हमें कैसी दिखाई देगी, थोड़ी सी ऊपर दिखाई देगी एक्चुअल से। जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई कॉइन पड़ा हुआ है, अब इस कॉइन की एक पर्टिकुलर इमेज ले लेता हूँ। जैसे ये लाइट रे क्या करेगी, ऐसे गई और अवे, ओके, सिमिलरली ऐसे गई और अवे। तो हम इसकी अगर एक्चुअल इमेज बनाएँगे तो एक्चुअल इमेज फॉर्मेशन कहाँ पे हो रही है, इस जगह पे हो रही है, ठीक है। तो ये हमको कैसा दिखाई देगा, थोड़ा सा अप दिखाएगा एक्चुअल से, एक्चुअल से थोड़ा सा अप इसकी इमेज फॉर्मेशन हो रही है, हम देख सकते हैं, ठीक है, क्लियरली कैन ऑब्जर्व। लेकिन अगर हम बिल्कुल ऊपर से देखेंगे, देखिएगा बिल्कुल ऊपर से, तो ऐसा नहीं होगा। तब बिल्कुल अगर हम इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर टू, टू the, uh, coin यानी सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर यहाँ पे आंख लगा के देखेंगे तो नहीं होगा। शर्त क्या है कि make an angle, make an angle to, uh, to view this, uh, this कह सकते हैं कि इमेज, मेक एन एंगल, ठीक है, ये एक तरीके का इल्यूजन है समझ लें। तो एक एंगल से जब हम जाएंगे तो हम देख पाएंगे ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए ये पानी है, water, water क्या है, water है डेंसर मीडियम। देखो एयर सबसे ज़्यादा जो है रेयरर है, ऐसे समझ लें। तो देखिए सबसे पहले एयर होगी, एयर सबसे रेयरर है, उसके बाद होगा water और फिर होगा ग्लास, नहीं नहीं सॉरी उल्टा हो गया शायद, ग्लास एंड then water, ठीक है। तो क्या होगा कि यहाँ से जब water से एंटर कर रही है एयर में, तो यानी रेयरर टू डेंसर जा रही है, ओ सॉरी डेंसर टू रेयरर, कहाँ जा रही है, डेंसर टू रेयरर। तो देख सकते हैं कि अवे दूर हो गई ना, नॉर्मल से दूर हो गई। Similarly this light ray also go norm away to the normal. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब वो अपेरेंटली मीट करेंगी आगे जाकर, तो ऐसा लगेगा कि ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ आ गया है। ओके, जैसे एक और जो कोई ऑब्जेक्ट, जैसे ऐसा लगता है कि कोई पेन जो है वो मुड़ गया है, वो ऐसा क्यों हुआ? देखिए जैसे मान लीजिए एक पेन है, एक पेन पड़ा हुआ है, अब इसी, इसी पॉइंट को ले लेते हैं और यहाँ से लाइट गई ऐसे अवे, ठीक है, और ऐसे अवे है, तो हम इसको जब आगे मिलाएंगे तो ये कहीं यहाँ पर अपीयर होगा। तो इसी तरह से एक इमेज इसकी जो है एपरेंट इमेज बन जाएगी, जिससे हमें ये पेन कैसा दिखाई देगा, मुड़ा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। इस तरह से देखिए, इस तरह से लगेगा कि पेन जो है कैसा हो गया, टूट गया, थोड़ा सा मुड़ सा गया है ना। तो ये सारा केसेस किसकी वजह से हो रहे हैं, ये सारे केसेस हो रहे हैं हमारे रिफ्रैक्शन की वजह से। यहाँ पे भी आप देख सकते हो water है, water हमारा डेंसर मीडियम है और डेंसर से रेयरर में जाएगी तो क्या होगा, अवे हो जाएगा, दूर दूर जाएगी लाइट रे। और जब अपेरेंटली उन्हें मिलाएंगे हम आगे तो एक इमेज फॉर्मेशन होगी, जो इमेज फॉर्मेशन ये प्रूव करती है कि ये थोड़ा सा बेंड हो रहा है, बट एक्चुअली नहीं ऐसा होता, इसे अपेरेंटली है, अपेरेंट है, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी जिसके बारे में आपने देखा होगा डेप्थ होती जो पानी की, ठीक है, पानी की डेप्थ। जैसे हम कभी किसी रिवर में, किसी पॉन्ड में जब जा रहे होते हैं तो लगता है कि अरे ये तो ज़मीन बहुत ऊपर है, मतलब गहराई कम है, बट एक्चुअली क्या ऐसा होता है? नहीं होता। वहाँ पर गहराई बहुत होती, डेप्थ बहुत होती, बट हम लोगों को क्या लगती है कि अरे ये तो यहीं पे बिल्कुल पैर बढ़ाया तो लग रहा है अरे सरफेस तो आ ही नहीं रही कहीं पे, है ना, हवा में है पानी, मतलब हवा में पैर जा रहा है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि आपको, आपको अपेरेंटली उसकी जो, जो डेप्थ है वो लग रही है, बट एक्चुअली वो ज़्यादा गहरा है, ठीक है। इसी तरह स्विमिंग पूल में भी आपने देखा, स्विमिंग पूल के पास लिखा भी रहता है कि ये जो है ज़्यादा गहरा है जितना कि लग रहा है, ठीक है, ये deeper than the it appears, ये जितना गहरा लग रहा है उससे ज़्यादा गहरा है, इसलिए आप पहले अपने को समझ लें कि आप इतनी गहराई में तैरने के लायक हैं या नहीं, ठीक है। तो ये सब बातें आपको समझनी पड़ेंगी। ये सब किसकी वजह से हो रहा है, ये सब हो रहा है रिफ्रैक्शन की वजह से, ठीक है, इफेक्ट्स ऑफ रिफ्रैक्शन। अब बात करेंगे कि एक आता है एक जो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स की बात कर लेते हैं, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स की, ठीक है। एक मिनट एक डाल लूँ बेटा इसमें, है ना।
देखिए ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स की बात हो रही है, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स। देखिए मान लीजिए एक स्टार है यहाँ पे, यहाँ पे, अरे यार स्टार बने कैसे, ठीक है ये स्टार है। अब लाइट यहाँ से चलती है, हमें पता है कि हमारी जो अर्थ है ये अर्थ हो गई और इसके ऊपर एटमॉस्फेयर की लेयर्स हैं अलग-अलग, ठीक है, आ, आपको पता ही होगा ये लेयर्स हैं ट्रोफोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोफोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर और थर्मोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, मीजोस्फीयर, एक्सोस्फीयर वगैरह वगैरह, ठीक है। तो क्या होगा, और इनकी डेंसिटी अलग-अलग है, आपको पता ही, सबसे डेंस होगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे जो डस्ट पार्टिकल हैं, सारे क्लाउड्स हैं, ये सब यहीं पर पाए जाते हैं। उसके बाद थोड़ी रेयर होगी, फिर ऐसे ऐसे। तो क्या होता है, लाइट जब यहाँ से एंटर करती है, ठीक है, तो कभी वो रेयरर मीडियम, कभी डेंसर, कभी रेयरर, कभी डेंसर, इस तरह से वो जिग-जैग फॉर्म में कुछ ऐसे आती है। अब हमारी आईज़ में क-, मान लीजिए यहाँ पे आईज़ है हमारी, ओके, तो ये इतने सारे मीडियम को रेयरर डेंसर रेयरर डेंसर को मूव करते हुए आती, तो वो एक प्रॉपर पाथ, एक स्ट्रेट पाथ उसको नहीं मिलता, वो कैसे आती है ऐसे जिग जैग। तो कभी तो आपकी आंख में वो पड़ी और कभी उसकी लाइट आपकी आंख तक नहीं पहुंची। तो जब पहुंचती है तो आपको लगता है कि चमक रहा है, जब नहीं पहुंचा तो वो, वो मिसिंग हो गया वो पार्ट। इसलिए आपको लगता है कि जब इसको हम लोग अल्टरनेटिव वेज में ये मेरे साथ होता है तो हमें लगता है कि ये क्या कर रहे हैं, चमक रहे हैं, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, चमक रहे हैं, टिमटिमा रहे हैं, शाइन कर रहे हैं, ब्लिंकिंग कर रहे हैं, ठीक है। ये सब क्यों होता है, ये सब जो डिफरेंट लेयर्स हैं, मतलब क्वेश्चन अगर आ जाए तो आप कहेंगे कि atmosphere have different layers of density, यानी जो लेयर्स हैं अलग-अलग उनकी अलग-अलग डेंसिटी होती है, अलग-अलग मीडियम, एक तरीके से अलग-अलग मीडियम की तरह बिहेव करते हैं। And when light, light enters from space to the atmosphere then it moves many times from their path and till our reach till our eye, ठीक है, जब तक अपने आँख तक पहुंचती है तब तक बहुत बार वो डेविएट हो चुकी होती है और हमारी आंख पर कभी वो डेविएशन पड़ता है और कभी नहीं पड़ता। जब ये अल्टरनेट होता है तो हमें लगता है कि वो क्या कर रहे हैं, ब्लिंक कर रहे हैं, ठीक है ना। क्लियर हुआ, समझ में आया, जैसे है ना, समझ में आ गया होगा आई थिंक कि जब जैसे आई यहाँ पे है, अब कभी ये वाला ये लाइट यहाँ पे बेंड होकर हमारी आँख पे पड़ी तो कभी बेंड होकर साइड से निकल गई, ऐसा हो गया। तो इस तरह से ये अल्टरनेट होता रहता है और हमें लगता है कि क्या कर रहे हैं स्टार्स जो हैं वो क्या कर रहे हैं, शाइन कर रहे हैं या चमक रहे हैं, ओके। अब क्वेश्चन ये रेज होता है कि भाई हमें बड़ी चीज़ें क्यों नहीं दिखती, तो वो भी तो पास होके आती हैं बड़े से एक, तो मतलब एक एटमॉस्फेयर को क्रॉस करते हुए आ रही होती तो हमें क्यों नहीं चमकती हुई दिखाई देती। जैसे हमारे प्लैनेट्स हो गए, जैसे हमारा मून हो गया, जैसे हमारा सन हो गया, why they are not being like Tim Tim Tim, है ना, uh, क्यों नहीं वो टिमटिमाते हैं, यानी क्यों नहीं वो जो है ट्विंकल करते हैं। तो इसका मतलब क्यों ऐसा क्यों है, देखिए जो, जो स्टार्स होते हैं वो बहुत छोटे हैं, ठीक है, पॉइंट ऑब्जेक्ट हैं, और जो सन या वगैरह वगैरह वो थोड़े little bit greater than in size, Then stars, stars से थोड़े बड़े हैं। तो क्या होता है कि जब एक मान लीजिए ये है, अब ये मल्टीपल वेव्स ला रहा है, ठीक है, तो कोई ना कोई वेव जो लाइट वेव है, कोई ना कोई लाइट वेव यानी कोई ना कोई स्पेक्ट्रम हमारी आंखों में एट दैट टाइम पड़ ही रहा होता है, इसलिए वो हमें लगता है कि कंटिन्यू सोर्स है, मतलब कंटिन्यू वहाँ से लाइट अपीयर हो रही है। जबकि जो ये है, ठीक है, ये एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, एक मतलब मान लेते हैं कि सिर्फ एक लाइट रे आई और वो अपनी जगह से डिफ्लेक्ट हो रही है बार बार, तो हमको वो प्रॉपर दिखाई नहीं देगी। एक, एक कंसिस्टेंट जो हमें, अ, व्यू होना चाहिए, कंसिस्टेंट व्यू हमको नहीं मिलता। जबकि यहाँ से क्या है कि मल्टीपल लाइट रे, लाइट वेव्स आ रही, क्योंकि एक पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं है, तो क्या होगा, कोई डेविएट हो रही है तो कोई उसी समय हमारी आंखों में पड़ रही, कोई हट रही तो कोई पड़ रही, मतलब कोई ना कोई लाइट रे हमारी आईज पर उस समय पड़ रही होती continuously. That is why other object is not, uh, seems to be twinkle, वो चमकते हुए दिखाई नहीं देते। बात समझ में आई हो गई, आई होप मुझे सम, तुम लोगों को समझ में आ गया होगा। जैसे कि बहुत दूर, बहुत छोटा ऑब्जेक्ट होने की वजह से वो एक सिर्फ सोर्स ऑफ लाइट दिखता है, एक स्पॉट सा दिखता है, जो अपनी जगह से अगर डेविएट हो गया तो हमको वो कभी दिखेगा कभी नहीं दिखेगा। जबकि एक बड़ा ऑब्जेक्ट जो है वो क्या करेगा, वो ऐसा लगेगा कि बहुत सारी लाइट रेज वहाँ से आ रही, तो कोई ना कोई तो एट that time हमारे यहाँ पे पड़ी रही होती है, और इसलिए हमें लगता है कि पूरा ऑब्जेक्ट, मतलब एक आध लाइट अगर इधर उधर डिफ्लेक्ट भी हो गई तब भी हमें लगता है कि हाँ कोई ऑब्जेक्ट जो है वहाँ पर शाइन कर रहा है, कंटिन्यूस शाइन कर रहा है, जबकि ट्विंकल नहीं कर रहा, जबकि स्टार्स के केस में ऐसा नहीं हो पाता। ठीक है, अच्छा अब नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। नेक्स्ट पार्ट कह रहा है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है। चलिए लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसको, अ, फिनिश करेंगे। और मेरा, मेरा ये कोशिश है कि आप, अ, इसको जो है मैं दो, दो लेक्चर में ही फिनिश कर दूं, ठीक है, एक दो लेक्चर में ही इस चैप्टर को फिनिश कर दूं, और फिर कंबाइंड जो है वो दोनों के, अ, जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हैं उन पे हम लोग डिस्कस कर लेंगे। अभी रिफ्लेक्शन की न्यूमेरिकल प्रॉब्लम रह गई और रिफ्लेक्शन की साथ साथ, ओके। बट, अ, यार सपोर्ट करो थोड़ा, अ, आप बताएं तो मुझे मोटिवेट करेंगे तो मैं और, देखिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और मैं और मेहनत करूंगा और आपको अच्छा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करूंगा। वैसे पिछले वीडियोस पे अच्छा रिस्पांस रहा है आप लोगों का, और मैं चाहूँगा आगे भी आप अच्छे अपना रिस्पांस बनाए रखें। ओके, चलिए तो हम लोग देखेंगे लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है। देखिए लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन सिंपल है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं। जैसे रिफ्लेक्शन में क्या था, रिफ्लेक्शन में था कि, अ, द रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्टेड मतलब incident ray, reflected ray and normal are on the same plane, ठीक है, on the same plane. Similarly, similarly इसमें भी वही है कि the incident ray, refracted ray and normal are on the same plane. Simple है, मतलब इसमें हम ज़्यादा डिस्कस क्या करेंगे यार, समझ में आ ही गया होगा कि तीनों ही जो है सेम प्लेन पर रहने वाले हैं। कौन कौन से, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और साथ ही जो हमारा नॉर्मल है, ठीक है। दूसरा पॉइंट इसका ये है कि जो angle, angle of incidence with the normal, angle of reflection with the normal, ये आप समझ लें कि sine I and sine R, the ratio of sine I and sine R is always constant.
for particular medium, for particular medium, ठीक है। मतलब लाइट जो है वो एंटर कर रही है फ्रॉम, uh, ग्लास, मतलब व्हाट, uh, एयर टू ग्लास, तो एयर टू ग्लास के लिए हमेशा कांस्टेंट रहेगा। जैसे जैसे हम इस एंगल को चेंज करेंगे ये एंगल भी उसी रेशियो में चेंज होता जाएगा और हमको जो वैल्यू हर बार मिलेगी साइन आई और साइन आर की वो कैसी मिलेगी, हमेशा एक जैसी मिलेगी, कांस्टेंट। ओके, कांस्टेंट मिलने वाली है। और इस कांस्टेंट को हम लोग क्या कहेंगे, इस कांस्टेंट को कहेंगे हम लोग न्यू। ये एक टर्म होगा जिसे हम लोग न्यू बोलते हैं वैसे, ठीक है। न्यू ये एक लैटिन, अ, वर्ड है, जिसका लैटिन वर्ड नहीं, लेटर, लैटिन लेटर, ठीक है, ये लैटिन लेटर है, तो ये न्यू, न्यू इसको बोलेंगे, ठीक है, न्यू से। और इसका जो टर्म है इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अब इस पर हम लोग नेक्स्ट, अ, पीरियड यानी नेक्स्ट जो है सेशन उसमें चर्चा करने वाले हैं, इस पे डिस्कशन करेंगे। एंड आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ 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 कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक से सब्सक्राइब करते रहें, शेयर करें खूब, जितना ज़्यादा शेयर हो सके करें और चैनल को सक्सेस बनाएं। Thank you so much.